कि Hello everyone this is Gaurav Tiwari & I will come you all in the series of Python where we are discussing typecasting पिछ़िी क्लास में आपको typecasting का introduction बताया थे कि typecasting क्या होती है और int function जो था उससे मैंने आपको कई सारे examples कराये थे int function से related आज की वीडियो में him float function और complex function को cover up चरेंगे फिर next video में बुलेन strings कि बात करेंगे सो चलिए guess करिए float of 12, क्या answer आएगा, float of 12, क्या answer आएगा, 12.0, क्योंकि float, हम decimal बोर रहे हैं कि decimal बना दो, 12 के decimal बना होगी, क्या आएगा, 12.0, that is correct, float of 10 plus 2j, complex number को float में convert करने की बात कर रहा हो, नहीं हो पाएगा, error आएगा, क्यों, type error, क्योंकि 10 plus 2j, भाई, ये complex number, इसका float, कैस मैं कोई float number बना दो, it is not possible, float of true, float of true, int of true क्या होता था, 1, float of true क्या हो दाएगा, 1.0, error नहीं, 1.0, float of false, बिल्कुल सही है, तो बताई दोगे, 0.0, चलिए, अब interesting, float of 10, float of 10, 10 लेकिन string में है, नहीं तो बोल दो 10.0, इसकी वज़े से, ऐसा नहीं, float of 10 लेकिन 10 string में है, क्या लगता है, error, error, नहीं, answer will be 10.0, python will happily accept it, accept कर देगा, 10 को 10.0 बना देगा, कितना intelligent है, python, कितना intelligent है, 10.5, सथ इसको तो नहीं बना पाएगा, इसमें error आएगा, नहीं, इसमें भी error नहीं आएगा, इसको भी, इसको भी चला लेगा, 10.5, string में है वो float value बना देगा, उसको, बहुत intelligent है, बाकी language में ये काम करने में नहीं आ जाएगी, कम से कम 10, 20 line, 25 line का code लिखना पड़ेगा, इतना सा काम करने के लिए, float of 10, अब इतना भी नहीं कि सरपी बेढ़ दाओ, 10 लिख दिया तो इस 10 को समझ ले कि 10 होता है, English में, तो number में होगा 10 तो वो 10 लिख दे, इतना भी नहीं है, है ना, लेकिन हाँ, यहाँ तक support कर रहा है, सोच लीजिए, बहुत अच्छा काम किया, float ने, समझ में आया सभी को, कोई doubt है, तो comment box में doubt देना है, अगर कभी कोई doubt हो रहा है, या let's say कभी मुझ से कुछ लिखते time mistake हो जाती है, तो आ comment box में जरूर बता लिए कि सर यह गलती हो गई है, हम उसको verify कर लेंगे, कोई रिक्कत नहीं है, complex function की बात कर लेते हैं, complex of 10, 10 को बना दो complex number, कैसे बनाएगा, 10 को complex number बना देगा, 10 plus 0 j, देखिए, complex function दो तरीके से काम करता है, या तो आप एक argument दे दो, या दो argument दे दो, अगर जैसे दो argument दे रहा हो, जैसे आपने के दे दिया, complex of 10, 20, तो उसको बना देगा, 10 plus 20 j, अगर सिर्फ एक argument होगे, तो उसको real माल लेगा, और जो दूसरा वाला है, उसको 0 j करके imaginary कर देगा, जैसे 10.5, तो बता क्या करेगा, करेगा 10.5 plus 0 j, 10.5 plus 0 j, समझ में आरा 10.5 plus 0 j, complex of true मतलब 1, तो इद आएगा, 1 plus 0 j, complex of false, 0 plus 0 j, आप पता वीडियो को पॉस्ट कर लिया करो, और खुद सॉल्ट किया करो, और फिर चेक किया करोगे, कि सर क्या बता रहे है, और मैंने क्या लिखा है, ठीके, चलिए, so complex of 10, क्या लगता है, it is difficult, complex of 10, इतना intelligent है पाइधन की 10, कर देगा, चलिए, क्या लगता है, 10.5, स्ट्रिंग है, बताईए, क्या लगता है, सोचिए, क्या लगता है, क्या लगता है, error, 10.5 प्लस 0, जे, इसको भी चला देगा, कोई issue नहीं आने वाला, complex of 10, अब ये तो वही बात हो गई, हाथ देना, सर पे बैठना, ऐसा थोड़ना हो पायागा, कि आप T and 10 को समझके कर दे, बट फिर भी बहुत intelligent है, complex of true, false, 1 प्लस 0, जे, बन जाएगा, ठीक है, वीडियो को pause करके, खुद करने की कोशिश किया करो, और जो गलत हो जाया है आपसे, उस पर अपनने style लगा लिए, क्या रही, ये मैं सोच रहा थे, इसमें error आएगा, लेकिन ये तो, सर ने बता है, य उससे और confidence built up होगा, ठीक है, चलिए, I hope कि आपको complex function clear हो गया है, float function clear हो गया है, typecasting में तीन function हमें discuss कर लिये है, inter, float और complex, अब बचे है, bull और str, उनको में discuss हरूँगा, आपसे next video में, take care of yourself, like the video and subscribe the channel to get further notification of the videos, this is God of 30, signing off, I will see you in the next video, bye bye